Hello friends, welcome to stock market tricks. So इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे निफ्टी पे, आज के दिन में क्या क्या चीज़ें हुई और कल के दिन में कौन कौन से लेवल्स निफ्टी में आ सकते हैं। तो चलिए चलते हैं हम चार्ट की तरफ और चीज़ों को समझते हैं। तो आज देखेंगे आप निफ्टी हमारी ओपन होती है 9234 पे। अब मैं आपको इधर मनी कंट्रोल पे दिखा देता हूँ। 9234 पे ओपन होती है और हाई बनाती है 9277 का, और प्रीवियस जो क्लोज था हमारा 9270 पे, ठीक है, जो प्रीवियस क्लोज था इसका ये था। और आज का जो लो बनाती है 9175 के आसपास और आज जो बंद होती है 9199 के आसपास, मतलब अपने लो से 20 पॉइंट ऊपर बंद होती है। तो ये जो आप देख रहे हैं निफ्टी का आज का जो रेंज था ये कहीं ना कहीं ये इक्यानवे सौ से लेके लाइक बिरानवे सौ, नाइन टू डबल जीरो से लेके नाइन थ्री डबल जीरो के ही बीच में दिन भर ये मूव कर रहा था। इसके पीछे क्या रीज़न है आप देखेंगे कि जब मैं इसका चार्ट ओपन करता हूँ तो छोटे टाइम फ्रेम पे चलते हैं 5 मिनट पे और देखते हैं। तो आप देखेंगे कि ये जो लेवल है इसका नाइन टू डबल जीरो कितने स्ट्रांगली यहाँ पे मार्केट आती है, बार बार इसको यहाँ पे रिस्पेक्ट करती है, फिर ऊपर जाती है, आती है, फिर रिस्पेक्ट करती है, फिर ऊपर जाती है। मतलब बहुत time, one time, two time, three, four और फाइव, सिक्स, सेवन, ऐसे ऐसे मतलब बहुत टाइम आई है ये। और यहाँ पे इसको इसने टेस्ट किया है और फाइनली जो है ऊपर ना गई और ना ही नीचे गई, नीचे इसने ब्रेक भी नहीं किया। और फाइनली जहाँ जो है नाइन टू आज का जो ओपन था नाइन टू थ्री फोर और आज का जो लो था नाइन वन सेवन फाइव, तो एक बीच में ही बंद हुआ है, ठीक है। तो ये चीज़ें क्यों हुई, ऐसा क्यों हुआ ये आप देखेंगे कि मैंने आपको एक option chain दिखाया था और कल मैंने आपको बोला भी था कि आप लाइव मार्केट में उसको आप अप्लाई करके देखेंगे तो फिर आपको एक जो support और resistance का जो एक लेवल रहता है वो क्लियर हो पाएगा। तो आज के दिन में मैंने क्या किया, टेलीग्राम चैनल पे लोगों को बोल रहा था कि मैं नाइन टू डबल जीरो वाला एक जो लेवल है support market को बहुत ज़्यादा दे रहा है, क्योंकि वहाँ पे आप देखेंगे पुट साइड में ओपन इंटरेस्ट हमारा आप देखिए कितना ज़्यादा यहाँ पे बिल्डअप है, thirty two lakhs ninety two thousand three fifty है। और चेंज इन ओपन इंटरेस्ट जो यहाँ पे लोग ऐड हुए हैं नए, वो यहाँ पे आप देख लीजिए। तो यहाँ से कहाँ मार्केट जाने वाली है, इसके अगर हम अगेंस्ट में देखते हैं कॉल साइड में तो यहाँ पे इतने नहीं हैं, आप देख लीजिए 23 लाख ओपन इंटरेस्ट है और चेंज इन ओपन इंटरेस्ट यहाँ पे आप देख लीजिए 18 लैक्स है। तो कौन सा ज़्यादा यहाँ पे बढ़ा हुआ आप देख लीजिए दोनों में। तो जो ज़्यादा स्ट्रांग रहेगा वहाँ पे मार्केट सस्टेन करेगी और support करेगी और रिस्पेक्ट करेगी। तो इसीलिए नाइन टू डबल जीरो वाला एक जो लेवल है, और मैं लाइव में हर 5 मिनट में इसको रिफ्रेश कर करके देख रहा था कि कहीं तो मार्केट में कोई लोग पोजीशन अपना स्क्वायर ऑफ करेगा और मार्केट एक नाइन टू डबल जीरो वाला लेवल ब्रेक करके नीचे जाए, लेकिन क्या लोग यहाँ पे किसी ने भी स्क्वायर ऑफ नहीं किया और ज्यों का त्यों ही मार्केट बंद हुआ है हमारा। ओके, इसलिए मैं आपको बार बार वीडियो में बोलता हूँ कि आप इसको रिफ्रेश करके देखिए और बार बार इसको रिकॉर्ड करने के लिए मेरे पास इतना बड़ा एक वीडियो बन जाएगा लंबा एक, तो इसमें मैं आपको कैसे समझा पाऊँगा, इसीलिए मैं आपको बोलता हूँ एक बार लाइव में करके देखिए, फिर आप चीज़ों को समझ पाइएगा। अब देखिए अब ये हुआ क्या, अब नाइन टू डबल जीरो से ऊपर जैसे ही उठती थी ये नाइन टू फाइव जीरो के आसपास आती थी। अब नाइन टू फाइव जीरो के आसपास कॉल साइड में आप देखेंगे यहाँ पे, यहाँ पे देखिए आप कितना ज़्यादा यहाँ पे resistance था। अब ये नाइन टू फाइव जीरो के आसपास तो resistance है, लेकिन हम अगर support की बात करें तो नाइन टू फाइव जीरो के आसपास हमारा support नाम मात्र था। तो मार्केट कैसे यहाँ पे support लेके फिर नाइन टू फाइव जीरो को ब्रेक करेगी, जब तक यहाँ पे लोग यहाँ पे आएंगे नहीं, ओपन इंटरेस्ट होगा नहीं, चेंज इन ओपन इंटरेस्ट होगा नहीं, तो फिर कैसे ये ब्रेक करेगी। इसीलिए बार बार ये नाइन टू फाइव जीरो के आसपास जाती थी और फिर वहाँ से नीचे फिर नाइन टू डबल जीरो के आसपास, मतलब एक नाइन टू फाइव जीरो से लेके नाइन टू डबल जीरो के आसपास ही रेंज में घूमती रहती थी, ठीक है। और फिर आप देख लीजिए नाइन थ्री डबल जीरो पे कितना ज़्यादा बिल्डअप है, ये सबसे ज़्यादा ह्यूज जो बिल्डअप हुआ है नाइन थ्री डबल जीरो के आसपास हुआ है। और आप लाइव मार्केट में भी देखते हैं तो आपको यहाँ पे थोड़े बहुत ही यहाँ डिफरेंसेस मिलते हैं। और यहाँ पे फाइनली जो देखिए कितना ज़्यादा यहाँ पे resistance यहाँ पे है, resistance जोन कितना ज़्यादा है यहाँ पे, तो कैसे मार्केट यहाँ पे जाएगी। यहाँ पे अगर आती तो फॉल वैसे ही हो रही थी। अब नाइन टू डबल सेवन के आसपास जो आज मार्केट ने हाई बनाया, उसके बाद देखिए आप कैसे मार्केट नीचे गई है। तो मैं यही बोलना चाहता हूँ कि option chain जो होता है मार्केट का आपको एक व्यू बता देगा बहुत अच्छी तरीके से, और support और resistance भी अच्छे तरीके से बताता है। अब कल के दिन में जो जो लेवल्स आ सकते हैं मैं आपको बता देता हूँ। अब तो ये सात मई की एक्सपायरी थी, अब ये हमारा ख़त्म हो गया। अब हम फोर्टीन मई की एक्सपायरी जो अगली वीक में होने वाली है उसके हम option chain पे देखेंगे कि कहाँ पे एक हमारा बिल्ड हो रहा है support और resistance न्यू वाला, ठीक है। तो हमारी मार्केट बंद होती है, जो बंद हुई है आप देखेंगे नाइन टू डबल जीरो के आसपास, तो इसके आसपास हम support खोजने की कोशिश करते हैं कहाँ पे है। तो आप देखेंगे कि जो हमारा चेंज इन ओपन इंटरेस्ट है five lakhs thirty one thousand है, और ओ आई जो है हमारा ओपन इंटरेस्ट है सेवन लैक्स ट्वेंटी थाउजेंड है। और अगर हम इसके अगेंस्ट में जाए यहाँ पे देखिए तो सिक्स लैक्स है यहाँ पे चेंज इन ओपन इंटरेस्ट और कॉल साइड में, और ओ आई जो है सात लाख बिरासी हज़ार है, मतलब एक लाख के डिफरेंस से ये ज़्यादा है नाइन टू डबल जीरो के आसपास, ठीक है। तो थोड़ा बहुत यहाँ पे एक resistance इसको दिख सकता है। अगर मार्केट इस लेवल को सस्टेन नहीं करती है नाइन टू डबल जीरो के लेवल को, तो मार्केट ऑल द वे नीचे की तरफ जाएगी। आप देख लीजिए नौ हज़ार के ही आसपास हमारा एक फिर एक नया support बन रहा है, ये आप देख लीजिए, ठीक है। अगर ऊपर की साइड में देखते हैं तो नाइन टू डबल जीरो को अगर ये ब्रेक करती है, सस्टेन करती है कुछ टाइम के लिए, लाइव में अगर ये डेटा चेंज होता है और लोग यहाँ से स्क्वायर ऑफ करके जाते हैं कॉल साइड से तो मार्केट को एक support nine two double zero दे सकता है। और ये ऊपर के अगर लेवल्स की हम बात करें तो पहला जो एक इसको resistance दिख रहा है नाइन थ्री डबल ज़ीरो के आसपास दिख रहा है, जहाँ पे ओ आई जो है five lakhs fifty two thousand thirty three hundred seventy five है, ओके। और जो फिर दूसरा resistance हमको दिख रहा है वो दिख रहा है हमें, आ, आप देख लीजिए ये नाइन फोर डबल ज़ीरो वाला एक लेवल है, ठीक है। और सबसे ज़्यादा अगर हम ह्यूज की बात करें, सबसे ज़्यादा लोग कहाँ पे बैठे हुए हैं कॉल साइड में, तो आप देखेंगे कि आठ लाख यहाँ पे नाइन फाइव डबल ज़ीरो के आसपास बैठे हुए हैं। तो कल के दिन में जो लेवल्स हैं वो तो यही है कि अगर नाइन टू डबल ज़ीरो को ब्रेक करता है, सस्टेन नहीं करेगा तो बहुत अच्छा से नीचे स्लिप करेगा, क्योंकि नीचे के साइड में देखिए कोई resistance इसको नहीं मिल रहा है मार्केट को, ठीक है। नीचे के साइड में देखिए कोई लेवल है ही नहीं यहाँ पे सस्टेन करने के लिए, support देने के लिए। एक ये है नाइन वन डबल ज़ीरो के आसपास, तो दो लाख यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट है। अगर मार्केट इसको support नहीं करती है, यहाँ पे सस्टेन नहीं करती है, तो फिर नीचे की तरफ यहाँ पे नौ हज़ार के आसपास ये इजीली जा सकती है। अगर लोगों ने यहाँ पे कॉल को सेल करना स्टार्ट कर दिया और यहाँ पे अगर यहाँ पे आप डेटा देखिए चेंज होने लगा तो फिर जो है मार्केट अच्छा खासा गिरने वाली है। अदरवाइज अगर नाइन टू डबल ज़ीरो को support करती है तो पहला जो एक नाइन थ्री डबल ज़ीरो के आसपास resistance है, ये अगर ब्रेक करती है तो फिर ये नाइन फोर डबल ज़ीरो के आसपास आ जाएगी। अदरवाइज नाइन थ्री डबल ज़ीरो के आसपास आती है, अगर मार्केट यहाँ पे आके अगर इसको सस्टेन नहीं करती है तो फिर नीचे की तरफ ये नाइन टू डबल ज़ीरो के आसपास फिर से आ जाएगी। तो हमारा कल के लिए जो लेवल हो गया ये क्या हो गया, हम एक बार चार्ट पे देख लेते हैं। देखिए एक तो हमारा support है ही नाइन टू डबल ज़ीरो, बहुत बढ़िया एक support है हमारा, स्ट्रॉन्ग support है ये। और ऊपर की तरफ जो लेवल्स हमारे हैं, एक तो हमारा नाइन थ्री डबल ज़ीरो के आसपास है, नाइन थ्री डबल ज़ीरो इसको बना देता हूँ। अच्छा यहाँ पे ऑलरेडी है यहाँ पे, और एक और जो हमारा नाइन फोर डबल ज़ीरो था वो ऊपर की साइड में है यहाँ पे। तो option chain से हमें यही दिख रहा है कि ये जो लेवल्स है कल के दिन में आ सकते हैं। और हम बात करें, ये जो trend line मैंने ड्रॉ की हुई है, आ, मैंने इसको क्या किया है, एक घंटे पे जाके मैंने इसको ड्रॉ किया हुआ है। देखिए कभी भी आप मल्टी टाइम फ्रेम करते हैं एनालिसिस तो क्या करेंगे ना, जो हायर टाइम फ्रेम रहता है वन घंटे का, एक घंटे का, उस पर trend line आप ड्रॉ करेंगे। तो इस तरीके से जो हमारा trend line है एक यहाँ पे फॉर्म हो रहा है, ओके। और नीचे के साइड से देखें हम तो ये देखिए हमारा जो ये trend line था, मेजर वाला trend line, ये ऑलरेडी ब्रोक हो चुका है, टूट चुका है ये, ओके, टूट चुका है। और ये फिर ऊपर से हमारा एक न्यू trend line फॉर्म होते हुए नीचे की तरफ जो हमें बेयरिश साइड दिखा रहा है कल के दिन में मार्केट का जो व्यू है नाइन टू डबल ज़ीरो अगर लेवल सस्टेन नहीं होगा तो मार्केट एक बार नाइन वन डबल ज़ीरो के आसपास जाएगी। अगर वह मार्केट सस्टेन नहीं करती है फिर नौ हज़ार के आसपास ईजिली जा सकती है, ओके। तो नाइन वन डबल ज़ीरो है हमारा एक लेवल यहाँ पे, और एक हम लेवल यहाँ पे नौ हज़ार बना देते हैं, क्योंकि देखिए आज मार्केट के दिन में, आज मार्केट में कोई एक्टिविटी नहीं हुई है, तो कल के दिन में पॉसिबल है कि कुछ ना कुछ ऐसा हो जाए कि जो आज ना हुआ हो। तो आप लोग ये जो लेवल्स है दिमाग में रखिए इसको और लाइव में आप option chain को रिफ्रेश करके देखते रहिए। अदरवाइज आप हमारे चैनल से ज्वाइन हो जाइए। टेलीग्राम चैनल पे मैं लाइव में जो लेवल से पोस्ट करता हूँ, ठीक है। आज मैंने भी जो है अपने चैनल पे पोस्ट की थी लेवल्स ये, क्योंकि नाइन टू डबल जीरो एक support हो रहा था, वहाँ पे लोग स्क्वायर ऑफ नहीं कर रहे थे पोजीशन और मार्केट उसी लेवल के आसपास बंद हुई है और वहाँ से नीचे जा भी नहीं रही थी। जब तक लोग स्क्वायर ऑफ नहीं करेंगे, पोजीशन कट नहीं करेंगे, तो कैसे वहाँ से टूटेगी मार्केट। तो ये option chain का जो तरीका है फाइंड करने का, support और resistance बहुत बढ़िया है। आप लोग करके देखिए इसको, कम से कम इसको पाँच दस दिन इसको एनालाइज कीजिए, फिर आपको समझ में आएगा ये क्या चीज़ है, ठीक है। आपको बहुत अच्छा एक ट्रेंड दे देगा मार्केट के बारे में कि सही में ये काम करता है कि नहीं करता है। ओके, तो ये लेवल मैंने बता दिए कल के दिन में, ठीक है। ऊपर के साइड में आपको ये लेवल जो है दिख सकते हैं और नीचे के साइड में ये लेवल दिख सकते हैं। और सबसे जो इम्पोर्टेंट हमारा एक जो फैक्टर है नाइन टू डबल जीरो जो एक हमारा support है, बहुत बढ़िया support है। देखिए अगर टूटेगा तो मार्केट नीचे ही जाने वाली है। अब रही बात एस जी एक्स निफ्टी की, तो एस जी एक्स निफ्टी जो हमारा अभी ट्रेड कर रहा है वो माइनस वन ट्वेंटी फोर के आसपास ट्रेड कर रहा है। आप देखेंगे यहाँ पे ये जो है माइनस वन वन टू और इसका जो लेटेस्ट प्राइस चल रहा है, एल टी पी चल रहा है nine one six nine point five zero के आसपास चल रहा है। ओके, तो आप लोग ये भी देखते रहिए। ओके गाइस, तो कैसा लगा ये वीडियो और जो कल के दिन में लेवल्स मैंने बताए हैं आप लोग अपने दिमाग में रखिए और चीज़ों को समझिए, एक्सप्लोर कीजिए, ठीक है। अगर मैं फाइव मिनट में जाता हूँ तो आज देखेंगे आप जो हमारे trend line एक घंटे का था, मार्केट उसी को फॉलो करते हुए ही नीचे आ रही है, ऊपर जाती है, फिर इस trend line के आसपास जाती है और फॉल करती है। फिर आज थोड़ी सी यहाँ पे बाउंस की थी और फिर वहाँ से मार्केट नीचे गई है। जो आज का हाई था हमारा नाइन टू डबल सेवन के आसपास, ये देखिए यहाँ पे नाइन टू डबल सेवन के आसपास हाई इसने मारा था। ओके, तो इसी trend line को फॉलो कर रही है। अब ये trend line को अगर ये रिस्पेक्ट करती है तो फिर मार्केट यहाँ आसपास आएगी इसके, then again नीचे की तरफ ही जाने वाली है। अदरवाइज कल के देख, दिन में देखिए क्या होता है। देखिए ओवरनाइट को, कोई भी चीज़ हो सकता है, कोई भी एक ऐसा पॉजिटिव न्यूज़ आ जाएगा कि मार्केट को एकदम से लाइक ऊपर की तरफ पुश कर सकता है या फिर नीचे की तरफ, तो मार्केट का ट्रेंड है ही। तो देख लीजिए, देखिए ओवरनाइट पोजीशन रखना अभी डेंजरस है, आप ना ही रखिए ऑप्शंस में तो आपको ज़्यादा बेहतर रहेगा। आप डेली इंट्राडे कीजिए, थोड़ा बहुत प्रॉफिट करके निकलिए, ठीक है। तो गाइस कैसा लगा ये वीडियो, प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को और कमेंट भी कीजिए अगर आपको कोई इसमें परेशानी है, समझने में कुछ दिक्कत है। ओके, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।